So hey guys, welcome back you all to this channel Trader Tank channel में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग uh, सबसे पहले गॉडफादर का डिस्कशन करेंगे, गॉडफादर कैसा परफॉर्मेंस दिया है, उसके बाद फिर गॉडजिला का देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम लोग आज सपोर्ट रेजिस्टेंस का एक ओवरव्यू लेंगे, फिर हम लोग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का सीरीज स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं गॉडफादर का कैसा परफॉर्मेंस रहा है आज के रेट में। तो उस गॉडफादर के लिए क्या करना है, कुछ नहीं, थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम लगाना है, सेकंड कैंडल का हाई लो मार्क कर लेना है, ठीक है, और हंड्रेड पॉइंट का टारगेट और हंड्रेड पॉइंट का स्टॉप लॉस वेट करना है, ठीक है। सिंपली इतना ही है गॉडफादर का रूल। तो सबसे पहले देखेंगे सेकंड कैंडल कौन सा है। सेकंड कैंडल ये है, सेकंड कैंडल का हाई लो मार्क कर लेंगे। तो ये हाई ब्रेक हुआ था तो हमारा यहाँ पे एंट्री हो जाता। कहाँ पे एंट्री होता है हमारा, इस लेवल पे कहीं ना कहीं हमारी एंट्री होती है, ठीक है, इस लेवल पे कहीं ना कहीं हमारी एंट्री होती और अप्रॉक्सीमेटली हंड्रेड पॉइंट के आसपास का स्टॉप लॉस होता और हंड्रेड पॉइंट के आसपास का टारगेट होता, जिसमें से हम लोग को लगभग सेवेंटी फाइव पॉइंट अचीव किए। उसके बाद फिर मार्केट रिवर्स हो गया है। तो मैंने खुल के ये चीज़ बोल रखा है, ठीक है। और जितने भी लोगों को नहीं पता है मैं बता देता हूँ, एंट्री के टाइम हमेशा कम से कम पाँच से छः पॉइंट का बफर यूज़ करो, स्टॉप लॉस में पाँच से छः पॉइंट का बफर यूज़ करो। और अगर आपका कोई भी स्ट्रैटेजी हो जिसका टारगेट मान लो हंड्रेड पॉइंट है, फिफ्टी पॉइंट है, तो उससे दस पॉइंट पंद्रह पॉइंट पहले ना अलर्ट रहो प्रॉफिट को बुक करने के लिए। आप गलती क्या करते हो ना, पाँच दस पॉइंट बचे हुए दस पॉइंट को अचीव करने के चक्कर में आया हुआ जो मैक्सिमम पॉइंट्स होते हैं उनको आप गवा देते हो, ठीक है। तो इसमें जैसे सेवेंटी फाइव पॉइंट्स अचीव हुआ, ठीक है, तो यहाँ पे क्या करना है, प्रॉफिट को बुकिंग के लिए वेट करना है। अब क्या करेंगे, प्रॉफिट बुकिंग कैसे पता चलेगा, स्मॉलर टाइम फ्रेम पे जाएंगे और वहाँ पे चेकआउट करते रहेंगे कहीं कोई नेगेटिव कैंडल तो नहीं बन रहा। अगर कुछ वैसा बनता है तो हम वहाँ पे क्या होंगे, एग्जिट हो जाएंगे, ठीक है। तो सिंपल इतना ही लॉजिक रखना है। तो आज गॉडफादर प्रॉफिट बहुत अच्छा दिया सेवेंटी फाइव पॉइंट का, ठीक है। गॉडजिला का हिसाब देख लेते हैं, गॉडजिला कैसा परफॉर्मेंस किया। सिंपली क्या करना है, गॉडजिला के लिए वन मिनट का टाइम फ्रेम लगा लेना है, ठीक है। और आज तो वैसे मार्केट बहुत ज़्यादा साइडवेज था, एक सेकेंड, हाँ, गॉडजिला भी आज बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट आज गॉडजिला ही सही से काम किया, ठीक है। यहाँ पे देखिए सबसे पहला एंट्री हमारा कहाँ था, ये वाला कैंडल पे, ठीक है, यहाँ पे एंट्री हुआ और ये इतना बड़ा प्रॉफिट कैप्चर हुआ, ठीक है। उसके बाद फिर कहाँ पे एंट्री था, फिर यहाँ पे एंट्री था और ये इतना बड़ा प्रॉफिट कैप्चर हुआ, ठीक है। उसके बाद फिर देखते हैं, आ, एक सेकेंड, उसके बाद फिर हमारा एंट्री कहाँ था, हाँ यहाँ पे था एंट्री, ये वाली एंट्री थी। अब यही चीज़ के लिए मैं बोल रहा था, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्टॉप लॉस इस जगह पे आ रहा है कहीं ना कहीं। अगर कोई बफर यूज़ करेगा तो ये बफर नहीं जाएगा, ठीक है, बफर की वजह से स्टॉप लॉस नहीं जाएगा। और ये इतना बड़ा trade यहाँ से आप इंटर हुए, इसके बाद इतना बड़ा मार्केट पॉइंट दिया, ठीक है। तो गॉडजिला यहाँ पे बहुत अच्छा परफॉर्म किया। इस रेंज में मार्केट ने बहुत फंसाया लोगों को, इस रेंज ने बहुत फंसाया। यहाँ पे हमारी एंट्री थी, कुछ ना कुछ प्रॉफिट था, यहाँ पे एंट्री थी, कुछ ना कुछ प्रॉफिट था, और यहाँ पे भी एंट्री थी और कुछ ना कुछ प्रॉफिट था। सबसे बेस्ट trade ये था शूटिंग स्टार पे, यहाँ पे एंट्री थी और ये प्रॉफिट था, ठीक है। तो गॉडजिला अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, इसके लिए वो कोई है ही नहीं, कहने वाली कोई बात ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एक एस एल गया हमारा, फिर यहाँ पे बहुत बड़ा प्रॉफिट कैप्चर हुआ ये वाला, ठीक है। और और यहाँ पे भी trade मिला हम लोग को ये वाला नेगेटिव कैंडल पे, ठीक है, और ये इतना बड़ा प्रॉफिट कैप्चर हुआ। उसके बाद फिर हम लोग को इस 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 कैंडल पे trade मिला अप्रॉक्सीमेटली, ये भी बहुत अच्छा प्रॉफिट हम लोग को दिया है, ठीक है, ये भी बहुत अच्छा प्रॉफिट है। उसके बाद फिर मार्केट नीचे फॉल करता चला गया, जो सडन फॉल आया ना वो बहुत बड़ा फॉल था। उसके बाद फिर देखिए ये सबसे बेस्ट trade था, ये वाली लास्ट लास्ट तक सबसे बेस्ट trade था शूटिंग स्टार पे, और ये इतना बड़ा प्रॉफिट कैप्चर हुआ। ये पॉइंट आप हल्के मत लो, बहुत बड़े पॉइंट्स है ये, आप चेकआउट कर लो, ठीक है। लगभग कितने हैं, सिक्सटी पॉइंट्स हैं, तो स्कैल्पिंग करके आप सिक्सटी पॉइंट्स बना रहे हो, कोई बड़ी कोई छोटा चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ है, ओवरव्यू आपको मैंने दे दिया। गॉड फादर और गॉडजिला बहुत ही बढ़िया काम किया, ठीक है, दोनों स्ट्रैटेजी बहुत बेस्ट वर्क किया। अब थोड़ा हम स्ट्रैटेजी में आ, आ, अभी मेरा डेल्टा फोर प्रोजेक्ट लॉन्च होने वाला है, अभी नहीं, अप्रॉक्सीमेटली जून के आसपास लॉन्च होगा, ठीक है। तब तक के लिए आप लोग वेट कीजिए, उसके बाद trading के बारे में सोचना नहीं पड़ेगा, ठीक है, इस बात की मैं पूरी श्योरिटी लेता हूँ। आज जो हम टॉपिक सीखने वाले हैं वो क्या सीखने वाले हैं, support and resistance, ठीक है, कि support and resistance क्या होता है, कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले टाइम फ्रेम को क्या कर लेना है, फिफ्टीन मिनट कर लेना है, ठीक है। सबसे पहले टाइम फ्रेम को फिफ्टीन मिनट कर लीजिए, और उसके बाद क्या देखना है ना, जैसे मैं बताता हूँ, support and resistance समझने से पहले दो चीज़ समझेंगे, support and resistance होते क्या हैं और ये कितने टाइप्स के होते हैं और इसको हम कैसे समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ, सपोर्ट रेजिस्टेंस वो होता है, जैसे मान लीजिए ये एक लेवल है, ये एक लेवल है, मार्केट मान लीजिए यहाँ से गया और यहाँ से रिवर्सल लेता, फिर यहाँ जाता, फिर यहाँ से रिवर्सल लेता, फिर यहाँ जाता, फिर यहाँ से रिवर्सल लेता है। तो ये जो ये जो जोन बन जाता है ना, ये क्या कहलाता है, रेजिस्टेंस कहलाता है। जहाँ से भी मार्केट जहाँ से भी मार्केट रिवर्सल का काम करे वो रेजिस्टेंस की तरह काम करता है, और जहाँ से भी मार्केट सपोर्ट का काम करे, मतलब जहाँ से भी मार्केट बैक हो जाए ऊपर की साइड, जहाँ से भी मार्केट बैक हो जाए ऊपर की साइड, उसको हम सपोर्ट कहते हैं, ठीक है। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस नॉर्मली इतना ही है, जहाँ से मार्केट रिजेक्शन लेता है वहीं पे रेजिस्टेंस क्रिएट होता है, और जहाँ से भी मार्केट बैक होता है ऊपर की ओर जाना मूव करता है वहीं पे सपोर्ट क्रिएट होता है, ठीक है। ये दो टाइप्स के होते हैं, एक होता है स्टैटिक्स, दूसरा होता है डायनेमिक्स। स्टैटिक्स मतलब क्या बोले कि जो हम लोग ड्रॉ कर देते हैं, जो हम लोग ड्रॉ कर देते हैं, जैसे मान लेते हैं एक बार ड्रॉ करके देखते हैं, ठीक है। जैसे मैं दिखाता हूँ आज का जो था सपोर्ट, जैसे मैं दिखाता हूँ आज का जो सपोर्ट था ये वाला लेवल था, ये इसको हम ड्रॉ कर दिए, ठीक है। ये ड्रॉ कर दिए तो ये क्या हुआ, स्टैटिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हो गया। ये स्टैटिक सपोर्ट है ना, इसको हम ड्रॉ कर दिए, इसको हम ड्रॉ कर दिए तो ये क्या है, ये स्टैटिक सपोर्ट है, ठीक है। एक होता है डायनेमिक्स। स्टैटिक्स जो होता है कि आप जो ड्रॉ कर दिए एक बार वो फिक्स हो गया, वो चेंज नहीं होगा, ठीक है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। लेकिन दूसरा साइड सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का एक ये भी है जो, जो जिसको हम डायनेमिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहते हैं। डायनेमिक मतलब बोले तो क्या, डायनेमिक मतलब हो गया मूविंग एवरेज, बॉलिंजर बैंड्स या फिर और भी कोई मूविंग एवरेजेस जो टाइम टू टाइम अपना लेवल्स को चेंज करते रहे। जैसे बॉलिंजर बैंड को आप देखिए, इस लेवल पर रेजिस्टेंस कुछ और था, इस लेवल पर रेजिस्टेंस कुछ और है, इस लेवल पर रेजिस्टेंस कुछ और है, इस लेवल पर रेजिस्टेंस कुछ और है, यानी टाइम के हिसाब से ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का लेवल चेंज होते रहता है, ठीक है। ये क्या है, ये क्या है, ये डायनेमिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है। डायनेमिक मतलब क्या, जैसे जैसे मार्केट आगे बढ़ेगा, जैसे जैसे मार्केट आगे चलेगा, वैसे वैसे जो डायनेमिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, जो मूविंग एवरेज, जो पिछले डेटा को रिकॉर्ड करके जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्रिएट होता है, वो टाइम टू टाइम चेंज होते रहता है, ठीक है। बट जो स्टैटिक्स होता है, जो हम लोग ड्रॉ करते हैं, वो चेंज नहीं होता है। तो दो चीज़ आज ध्यान में बस इतना ही रखना है। आज मैं ज़्यादा भी डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा, कल से बहुत अच्छी लर्निंग वीडियोज आएगी, बट मैं एक ओवरव्यू दे देना चाहता हूँ कि support and resistance two types के होते हैं, एक स्टैटिक्स, दूसरा डायनेमिक्स। स्टैटिक्स मतलब बोले तो क्या, जो हम लोग खुद ड्रॉ कर देते हैं वो फिक्स होता है, ठीक है। वहीं पे दूसरा साइड सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होता है जिसको कहते हैं डायनेमिक, जो with respect to market, with respect to time, with respect to candles वो चेंज होते रहता है, ठीक है। जैसे मूविंग एवरेज हो गया, बॉलिंजर बैंड हो गया, वो भी एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करता है अगर आप उसको सही तरीके से देखते हो तो, ठीक है। तो हम लोग डायनेमिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को भी सीखेंगे और स्टैटिक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को भी सीखेंगे, ठीक है। पहले हम लोग स्टैटिक सीख लेंगे, उसके बाद फिर डायनेमिक सीखेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे लोगों का क्वेरी होता है ड्रॉ करने का क्या तरीका है, बेस्ट टाइम फ्रेम क्या होता है, हर एक चीज़ डिटेल में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए दो चीज़ ध्यान में रखें कि हम लोग दो तरीके के सपोर्ट रेजिस्टेंस पढ़ेंगे, पहला स्टैटिक्स, दूसरा डायनेमिक्स। स्टैटिक्स जैसे ही खत्म होगा उसके बाद फिर डायनेमिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। दोनों जानना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप मार्केट में trade करते हो तो, क्योंकि price action में सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ही काम करता है, बाकी कोई चीज़ काम नहीं करता। Purely support and resistance trade करो और मार्केट से पैसा बनाओ। तो ओवरऑल स्ट्रैटेजी पैसा दे रहा है और हम लोग लर्निंग भी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और आप सब तैयार रहिए लर्न होने के लिए, लर्न करने के लिए चीज़ों को, और मैं बहुत ही डिटेल में सब चीज़ों को डिस्कस करूंगा। तब तक के लिए have a nice day, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye and take care.